Hi friends, Monicazkitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही थी butter naan बिना तंदूर और बिना यीस्ट के, तो वही आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। बहुत ही बढ़िया और आसान रेसिपी है और बच्चों को खुश करने के लिए बहुत ही बढ़िया। तो चलिए बनाते हैं। दो कप मैंने यहाँ पे मैदा लिया है और एक कटोरी दही की, एक स्पून नमक, एक spoon sugar, half spoon baking soda और एक स्पून बेकिंग पाउडर का। तो सबसे पहले इसका डो तैयार करेंगे। मैदा डाल के उसमें दही डाल दें और ये नमक, sugar, baking powder and baking soda अच्छे से इनको मिला लें। और उसके बाद जितना ज़रूरत हो उतना थोड़ा सा पानी डाल के इस डो को हम तैयार करेंगे। इसका डो हमें बहुत ही सॉफ्ट लगाना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको तैयार करना है। और जब ये बाइंड हो जाए तो इसमें मैं बटर को मेल्ट करके थ्री फोर्थ टी स्पून्स के करीब बटर डाल रही हूँ। बटर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप बेशक कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें आप डाल सकते हैं। और थोड़ी देर के लिए इस डो को रख देंगे और करीब दो घंटे के बाद इसको देख रही हूँ मैं। देखिए ये डो कितना सॉफ्ट हो गया है और इतना ही सॉफ्ट हमें चाहिए। जितना ये डो सॉफ्ट तैयार होगा उतने ही हमारे butter naan बहुत बढ़िया बनेंगे। तो मैदे को ही स्प्रिंकल कर रही हूँ नीचे शीट पे और इसको आप मनचाही शेप में बेल लें, चाहे तो गोल या फिर ओवल शेप। वैसे naan तो ओवल शेप ही अच्छे लगते हैं।
चाहे तो आप इनको प्लेन भी बना सकते हैं या फिर आप इनके ऊपर बारीक कटा धनिया और कुछ कलौंजी के दाने इस तरह से लगा सकते हैं। स्प्रेड करके इनको भी बेलन की सहायता से प्रेस कर दें ताकि अच्छे से चिपक जाएं। और इसके बाद इसकी दूसरी साइड पे हम अच्छे से पानी लगाएंगे। बहुत अच्छे से इस पे पानी लगाएं, बिल्कुल भी कम पानी ना लगाएं, नहीं तो ये ग्रिडल के साथ चिपकेगा नहीं। और ये आयरन ग्रिडल है जो कि मैंने इसी काम के लिए रखा हुआ है। जहाँ पे पानी लगाया है उस साइड को हम नीचे डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको कुक होने दें। ये देखिए, इसके ऊपर इस तरह से बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो उस टाइम पे आप इसको उल्टा के धीरे से इस तरह से गैस के ऊपर धीरे धीरे कुक करें। अगर आपका ग्रिडल ऑयली होगा तो ये चिपकेगा नहीं। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके ग्रिडल पे बिल्कुल भी ऑयल ना हो और अच्छे से पानी लगाएं butter naan पे और फिर ये चिपक जाएगा। तो इसको धीरे धीरे से हर तरफ से इवनली हीट दें और ऐसे ही इसको रेडी करें। नीचे से भी पकाते जाएं और ऊपर से भी इस तरह से उल्टा के। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इनको बनने में। एक butter naan मुश्किल से डेढ़ से दो मिनट लेता है और बड़ी आसानी से आप अपनी फैमिली को ये बना के खिला सकते हैं। ये देखिए, ये वाला butter naan ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। कितनी अच्छी शक्ल इसकी आई है, कितना अच्छा कलर। और butter naan है तो इस पे बटर तो लगाएंगे ही। ये मेरा होममेड बटर है, लेकिन आप इस पे कोई भी अपनी पसंद का बटर लगा सकते हैं। ऊपर से तो अच्छी तरह से ये कुक हो ही गया है, लेकिन आपको नीचे से भी दिखाती हूँ। जो साइड हमने ग्रिडल पे डाली थी वो भी बहुत अच्छी तरह से पक जाती है। ये देखिए, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहा, बहुत अच्छी तरह से ये कुक होता है और बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे तंदूर में बना हो। तो इसी तरह से बाकी के भी बना के दिखाती हूँ आपको।
वही प्रोसीजर सेम, और उसी तरह से इसको बना लें और बटर लगा के गर्मा गर्म सर्व करें। ऊपर से नीचे से दोनों तरफ से अच्छी तरह से इसको कुक करें। बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं ये, उतने ही क्रिस्पी भी। ये देखिए बटर नान बनकर तैयार हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो आप इसको फॉलो कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वैसे तो किसी भी चीज़ के साथ आप इसको ले सकते हैं, लेकिन मैंने आज अपने घर में दाल मखनी बनाई है, तो लीजिए आप भी इंजॉय करिए। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। Till then take care friends, bye bye.